ओम श्री विष्णवे नमः। साल की हर पूर्णिमा तिथि भगवान विष्णु, माँ लक्ष्मी जी और चंद्र देवता को समर्पित होती है। हिंदी पंचांग के अनुसार पूर्णिमा की तिथि महीने का आखिरी दिन होता है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार चैत्र का महीना साल का पहला महीना होता है और इसी दिन हनुमान जन्मोत्सव भी मनाया जाता है। इसलिए इस महीने की पूर्णिमा बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती है। पूर्णिमा पर भगवान विष्णु और उनके अवतारों की पूजा करने की परंपरा है। खास तौर पर आज के दिन भगवान सत्यनारायण की पूजा करके व्रत की कथा अवश्य ही पढ़नी और सुननी चाहिए। तो आइए आज आपको बताते हैं साल की चैत्र पूर्णिमा की तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में। ऐसी मान्यता है कि चैत्र मास की पूर्णिमा को ही भगवान श्री राम के परम भक्त हनुमान जी का प्राकट्य हुआ था। इसलिए इस दिन विशेष रूप से उत्तर और मध्य भारत में हनुमान जन्मोत्सव मनाया जाता है। हालांकि हनुमान जन्मोत्सव को लेकर कुछ मतभेद भी हैं। कुछ जगह पर हनुमान जन्मोत्सव कार्तिक कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी पर मनाई जाती है, तो कुछ जगह पर चैत्र शुक्ल पूर्णिमा के दिन। हालांकि धार्मिक ग्रंथों में दोनों ही तिथियों का जिक्र मिलता है। तो आज की इस वीडियो में आप पूर्णिमा तिथि के साथ ही जानेंगे आज के दिन रहने वाले कुछ शुभ मुहूर्त के बारे में, कुछ दुर्लभ संयोगों के बारे में और बजरंगबली हनुमान जी की पूजा के शुभ मुहूर्त के बारे में। इस बार पूर्णिमा की तिथि दो दिन है। पाँच अप्रैल बुधवार के दिन पूर्णिमा का व्रत रखा जाएगा और छह अप्रैल गुरुवार को उदया तिथि के अनुसार पूर्णिमा का स्नान दान किया जाएगा और इसी दिन हनुमान जन्मोत्सव भी मनाया जाएगा। तो जो लोग भी पूर्णिमा का उपवास रखना चाहते हो वो पाँच अप्रैल को उपवास रखेंगे। पाँच अप्रैल बुधवार को पूर्णिमा तिथि प्रारंभ होगी सुबह नौ बजकर बीस मिनट से, जिसकी समाप्ति छह अप्रैल गुरुवार की सुबह दस बजकर चार मिनट पर हो जाएगी। इसलिए चंद्र देवता की पूजा का शुभ मुहूर्त भी आपको पाँच अप्रैल को ही प्राप्त होगा। वैसे तो पूर्णिमा का दान आप दोनों ही दिन कर सकते हैं, लेकिन उदया तिथि के अनुसार दान करना ज्यादा शुभ फलदायी होता है। पाँच अप्रैल बुधवार को चैत्र पूर्णिमा का व्रत रखा जाएगा और इस दिन सूर्योदय रहेगा सुबह छह बजकर उन्नीस मिनट, सूर्यास्त का समय रहेगा शाम छह बजकर उनतालीस मिनट, ब्रह्म मुहूर्त रहेगा सुबह चार बजकर तैंतालीस मिनट से पाँच बजकर इकतीस मिनट तक। राहु काल जो कि अशुभ मुहूर्त माना जाता है दोपहर बारह बजे से लेकर डेढ़ बजे तक रहेगा। ध्यान रखें इस समय में आप किसी भी तरह का कोई भी शुभ कार्य करने से जरूर बचें। चंद्रोदय शाम छह बजकर छह मिनट पर होगा और इसके बाद से आप कभी भी चंद्र देवता की पूजा करके यदि आपने उपवास रखा है तो अपना उपवास भी खोल सकते हैं। छह अप्रैल गुरुवार को चैत्र पूर्णिमा का स्नान दान किया जाएगा। सूर्योदय इस दिन सुबह छह बजकर अट्ठारह मिनट पर और सूर्यास्त का समय शाम छह बजकर चालीस मिनट पर रहेगा। इस दिन ब्रह्म मुहूर्त का समय सुबह चार बजकर बयालीस मिनट से लेकर पाँच बजकर तीस मिनट तक रहेगा। ब्रह्म मुहूर्त का जो समय होता है वो सुबह स्नान करके पूजा पाठ करने के लिए बहुत ही उत्तम माना जाता है। मान्यता है कि अगर इस शुभ मुहूर्त में उठकर किसी भी मंत्र का जाप कर लिया जाए तो उस मंत्र के जाप से जल्दी ही मनोकामना पूर्ण हो सकती है।
इस बार 5 अप्रैल को सर्वार्थ सिद्धि योग में चैत्र पूर्णिमा का व्रत और चंद्र देवता का पूजन होगा। इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग सुबह ग्यारह बजकर तेईस मिनट से लेकर 6 अप्रैल की सुबह छह बजकर छह मिनट तक रहेगा। रवि योग सुबह छह बजकर सात मिनट से लेकर सुबह ग्यारह बजकर तेईस मिनट तक रहेगा। अगर आपके जीवन में कोई भी कष्ट है और उससे आप मुक्ति पाना चाहते हैं या आपकी कोई भी ऐसी मनोकामना है जो बहुत उपवास करने के बाद, कई नियमों का पालन करने के बाद भी पूरी नहीं होती हो, तो आप सर्वार्थ सिद्धि योग में किसी खास मंत्र का जाप कर सकते हैं, भगवान विष्णु का, चंद्र देवता का पूजन कर सकते हैं और किसी भी मंत्र का आप जाप कर सकते हैं। उदया तिथि के अनुसार 6 अप्रैल को हनुमान जन्मोत्सव मनाया जाएगा। इस दिन सुबह में स्नान दान के बाद हनुमान जी की विधि विधान से पूजा होगी। इस दिन लाभ उन्नति मुहूर्त सुबह छह बजकर पंद्रह मिनट से लेकर सुबह सात बजकर अड़तालीस मिनट तक का रहेगा। सुबह सात बजकर अड़तालीस मिनट से लेकर नौ बजकर इक्कीस मिनट तक का जो समय रहेगा वो अमृत सर्वोत्तम मुहूर्त रहेगा। और शुभ मुहूर्त सुबह दस बजकर तिरपन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर छब्बीस मिनट तक रहेगा। ये जो शुभ मुहूर्त आपको बताए गए हैं, इन शुभ मुहूर्त में आप बजरंगबली हनुमान जी की पूजा कर सकते हैं। पूर्णिमा के दिन पूजा किस तरह से करें तो जान लीजिए, चैत्र पूर्णिमा पर सुबह सूर्योदय से पहले या फिर ब्रह्म मुहूर्त में उठकर पवित्र नदी में स्नान करना चाहिए। अगर आप नदी में स्नान नहीं कर पाते हैं तो घर पर ही पानी में गंगा जल डालकर स्नान जरूर करना चाहिए। स्नान करने के बाद सूर्य देवता को जल का अर्घ देना चाहिए और सूर्य देवता के मंत्र का जाप करना चाहिए। ओम भास्कराय नमः या ओम सूर्याय नमः, इन मंत्रों का जाप करते हुए अर्घ देना चाहिए। यदि आप पूर्णिमा का उपवास रखना चाहते हैं तो उपवास रखने का संकल्प आपको लेना चाहिए। इस दिन भगवान सत्यनारायण की पूजा करनी चाहिए और चैत्र पूर्णिमा की रात को चंद्र देवता की पूजा भी जरूर करनी चाहिए, तभी पूर्णिमा का उपवास या पूजा पूर्ण मानी जाती है। पूजन करने के बाद किसी जरूरतमंद गरीब या ब्राह्मण को अन्न का भरा हुआ घड़ा दान करना चाहिए। मिट्टी की सुराही, मौसमी वस्त्र या मौसमी फलों का दान और दूध या दूध से बनी हुई वस्तुओं का दान करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। भगवान विष्णु की पूजा करते हुए चंदन का तिलक लगाएं। श्री सत्यनारायण भगवान को चंदन का तिलक लगाया जाता है और इस दिन केले के वृक्ष की पूजा भी की जाती है। केले के वृक्ष की जड़ में आज के दिन आटे का चौमुखा दीपक यदि संभव हो तो गाय के शुद्ध घी का या फिर तिल के तेल का दीपक जलाना चाहिए और आपकी जो मनोकामना है उसकी पूर्ति के लिए प्रार्थना करनी चाहिए, क्योंकि केले के वृक्ष में साक्षात श्री हरि का वास होता है। पूर्णिमा के दिन ही पीपल के वृक्ष की भी पूजा करनी चाहिए। शाम के समय सरसों के तेल का एक दीपक पीपल के वृक्ष की जड़ में जलाएं, सात बार परिक्रमा करें। हो सके तो कच्चा सूत भी आपको बांधना चाहिए।
बजरंगबली हनुमान जी की पूजा करने के लिए गुरुवार के दिन आप आसपास के जो भी मंदिर है जहां पर भगवान बजरंगबली की प्रतिमा या तस्वीर हो, वहां पर आप उनका पूजन करें और इस दिन आप चोला चढ़ा सकते हैं। यदि कोई खास मनोकामना है उसकी पूर्ति के लिए आप चोला चढ़ा सकते हैं, सिंदूर भगवान को अर्पित कर सकते हैं। भोग में बजरंगबली को लड्डू का या फिर पान का भोग लगाया जाता है। साथ में तुलसी पत्र अनिवार्य रूप से रखने चाहिए, क्योंकि जिस प्रकार से भगवान विष्णु बिना तुलसी पत्र के अपना भोग स्वीकार नहीं करते हैं, उसी प्रकार बजरंगबली की पूजा में भी तुलसी पत्र अनिवार्य होता है। श्री सत्यनारायण भगवान के व्रत में दोपहर के समय कथा पढ़ी और सुनी जाती है। राहु काल के समय का त्याग करके इसके बाद से या पहले आप कभी भी कथा पढ़ या सुन सकते हैं। सूर्यास्त से पहले पहले कथा पढ़नी और सुन लेनी चाहिए। और भोग में भगवान को पंजीरी का या पंचामृत का, मौसमी फलों का भोग लगाना चाहिए। आपको ध्यान रखना है कि बजरंगबली हनुमान जी की पूजा करते समय पंचामृत का भोग उन्हें नहीं लगाया जाता है। मौसमी फलों का भोग आप लगा सकते हैं। एक दीपक बजरंगबली हनुमान जी के मंदिर में जलाना चाहिए। और आज के दिन सुंदरकांड का, बजरंग बाण का और हनुमान चालीसा का पाठ करने से परिवार में आ रही जो भी बाधाएं हैं, कोई दुख परेशानी है, वो भी मिट जाती है, दूर हो जाती है। और बजरंगबली की कृपा से किसी की अकाल मृत्यु नहीं होती। और अगर आपके काम हमेशा अटक अटक कर पूरे होते हैं, हर काम में बाधा आती है, तो ये बाधाएं भी शांत हो जाती हैं। पूर्णिमा के दिन कुछ काम ऐसे हैं जो सबको करने चाहिए, जैसे कि अपने घर की अच्छे से साफ सफाई करके भगवान विष्णु का, माता लक्ष्मी जी का पूजन दिन में और रात के समय चंद्र देवता का पूजन जरूर करना चाहिए। रात के समय अपने घर के मुख्य द्वार पर एक दीपक जलाना चाहिए, पीपल के पेड़ की पूजा करनी चाहिए, अपनी सामर्थ्य के अनुसार धन, अन्न या वस्त्रों का दान करना चाहिए। और इन सब के साथ साथ आज के दिन व्रत की कथा भी पढ़नी और सुननी चाहिए। अगर आप व्रत रखने में असमर्थ हैं तो आप कथा भी पढ़ या सुन सकते हैं। पवित्र नदियों में स्नान करने से जाने अनजाने में किए गए सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है। इसलिए यदि पवित्र नदियों में स्नान करना संभव हो तो जरूर करें, नहीं तो परिवार के सभी सदस्यों को आज के दिन गंगा जल मिलाकर स्नान करना चाहिए। और आज के दिन आपके घर में शुद्ध सात्विक भोजन ही बने। लहसुन प्याज का, किसी प्रकार के मांसाहार का सेवन परिवार का कोई भी सदस्य ना करे। नाखून बाल इत्यादि आज के दिन नहीं काटना चाहिए। किसी प्रकार की कैसी भी जीव हत्या नहीं होनी चाहिए, जिसका बड़ा भारी पाप लगता है और जिसका दोष आने वाली कई पीढ़ियों पर लग जाता है। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल पर चैत्र पूर्णिमा और श्री सत्यनारायण भगवान की कथा आरती सहित अपलोडेड है। अगर आपने इन कथाओं को नहीं सुना है तो पूर्णिमा के दिन आप जरूर सुनिएगा।